नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हैं एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल नोकरी एक्जाम वाला में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको पैटागोगी सीरीज के अंतरगत भाग आठ लेकर आए हैं जिसमें 10 महत्पूर्ण कोशनों को हमने सेलेक्ट किया है जो सीखने के किस नियम पर आधारित होते हैं उप्शन नमर एक साद्रसता का नियम उप्शन दो प्रभाव का नियम उप्शन तत्परता का नियम उप्शन 4 साहचरिया का नियम सही उत्तर है उप्शन नमर 3 तत्परता का नियम कक्षा सिक्षण में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने के नियम पर आधारित होता है तत्परता में कार्य करने की केंद्रित सक्ती नहींत होती है तथा साथ में तत्परता की तीवता भी बढ़ जाती है तत्परता के नियम को तैयारी का नियम भी कहा जाता है इस नियम के तहट निम्न कारिय करने होते हैं या आते हैं पहला है सिक्षकों को बालकों की अभीरुची और अभी छमता का मापन कर लेना चाहिए जिससे उनकी ततपरता का ज्यान हो सके यानि कितनी अच्छी तरह से वो बच्चे या छात्र सीख सकते हैं ये जो कहलाता है ये नियम ज्यात से अज्यात की और ले जाना दूसरा है बालकों को ततपरता के अनुरूप सेक्षनिक व्यवस्था की जानी चाहिए यानि जितनी बच्चों की चात्रों के रूची सीखने में हैं उसके अनुरूप ही सिक्षन ववस्था होनी चाहिए नमर तीन पूर पार्ट से कुछ तीन प्रस्ण पूच कर नवीन पार्ट यानि पहले जो पढ़ चुके हैं उससे समन्दित कुछ प्रस्ण जरूर पूचने चाहिए और उसके बाद ही नवीन पार्ट आरम करने चाहिए या पाठ प्रस्तावना भी इसको कह सकते हैं भाटिया के अनुसार तत्परता या किसी कारिया के लिए तैयार होना युद्ध को आधा विजय कर लेने के समान होता है अगला प्रस्ण है सम प्रत्य निर्मान का प्रत्थम सोपान होता है सम प्रत्य निर्मान का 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 सोपान होता है प्रतक्षी करन उसके बाद आता है विभेदी करन उसके बाद प्रतक करन और फिर लास्ट में जो आता है सामाने करन सबसे पहला जो सोपान होता है संप्रत्यास अंकल्पना निर्मान करने का प्रतक्षी करन होता है उसके बाद विभेदी करन होता है फिर होता ह है पिर्थक करण और फिर होता है लास्ट में अन्तिम सामाने करण यह किरम जरूर आपको याद रखना है कैसे प्रतक्षिकरण विभेदी करण प्रतक करनों सामाने करण यह समप्रत्य या प्रस्तावन निर्मान का प्रत्थम सोफान प्रत्यक्षेक्रण होता है, अगला प्रस्ण है, प्रक्षेट, प्रक्षणात्मक, प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रत्य, प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रत्य द्वारा दिया गया, यानि किस के द्वारा दिया गया था, आप्सन नमर एक है वंडूरा के द्वारा, आ प्रिक्षनात्मक अधिगम संप्रत्य या प्रस्तावना का सिधान्त वंडूरा के द्वारा दिया गया था वंडूरा का पूरा नाम है अलवारट वंडूरा इस संकल्पना के तहत बालक के विकास का निरिक्षन किया जाता है तथा बालक को उचीत और सकारात्मक निर्देश दिये जाते हैं ताकि बालक का मनवानसिक और सेक्षिक विकास अच्छी तरह से हो सके। अगला प्रस्ण है उधारण, निरिक्षण, विसलेशन, वर्गीकर्ण, सामानेकर्ण, निमलखित में से किस विधी के सोपान है। उधारण, निरिक्षाण, विसलेशन, वर्गिकर्ण, नेयमीकर्ण, निम्ल खित में से किस विधी के उधारण हैं। Option 1 आगमन विधी, Option 2 निगमन विधी, Option 3 अंतर दर्शन विधी, Option 4 बहिर दर्शन विधी। आगमन विधी के जो प्रमुक सोपान हैं उधारण, निरिक्षाण, विसलेशन, वर्गिकर्ण, नेयमीकर्ण ये सभी सोपान आगमन विधी में होते हैं। जैसे उधारण, निरिक्षण, विसलेशन, वर्गीकण, नेमिकण का सोपान, आगमन, विधी के अंतरगत आते हैं। अगला प्रस्न ले लेते हैं, अवधान के आंत्रिक अत्वा व्यक्ति निस्ट निर्धारक हैं। अवधान के आंत्रिक या व्यक्ति निस्ट निर्धारक हैं। ऑप्छन एक, उद्दिपक, वस्तू और प्रविधी। ऑप्छन 2 रुची लक्षय अभिवरत्ति। ऑप्छन 3 प्रिकास, धवनी, गंध। ऑप्छन 4 पुरुषकार, दंड, प्रोच सहन सही है। उप्सान नमर दो, रुची, लक्ष, अभिवरत्ती, अवधान के आंतरिक या व्यक्तिनिस्ट निर्धारक तत्व होते हैं, कौन-कौन से तत्व होते हैं, अवधान के रुची, लक्ष, और अभिवरत्ती, आंतरिक या व्यक्तिनिस्ट निर्धारक हैं, अवधान के अंतर्गत निर्धारन निम लिखित हैं, यानि अवधान के जो आंतरिक निर्धारक होते हैं वो हैं अभिरुची, लक्षय, और अभिव्रत्ती, आदत, जिग्यासा, आवस्यक्ता, प्रिस्रिक्षण और अर्थ, ये सभी अवधान के आंतरिक निर्धारक तत्व हैं अगला प्रश्म है असलोग बाल मनोवज्ञान का च्छेत्र है अप्शन 1 केवल गरवावस्था की विसेस विसेस्ताओं का अध्यन, option 2 केवल वस्था की विसेस्ताओं का अध्यन, option 3 केवल बाले वस्था की विसेस्ताओं का अध्यन, option 4 गर्भा वस्था में या गर्भा वस्था से किसोरा वस्था की विसेस्ताओं का अध्यन, सही है, option 4 जो बाल मनो विज्ञान है, वो गर्भा वस्था से लेकर किसोरा वस्थ की विसेश्थाओं का अध्यन होता है बाल मनोवज्ञान के अंतरगत गर्वावस्था से लेकर किसोरावस्था की विसेश्थाओं का अध्यन किया जाता है मनोवज्ञान में मानव वैभार का अध्यन किया जाता है उसी प्रकार बाल मनोवज्ञान में बालक के वैभार के पर को सकारात्मक दिशा देने का प्रियास किया जाता है बाल मनोव ज्ञान के अंतरगत अगला प्रस्ma है वह अवस्था जो मात वह अवस्था जो कि मात्या के 21 में गुण सूत्रheiro जोड़े के अलग नय हो पाने के कारण होती हैak क्या कहलाती है प्राश्म को धान से समझें वह अवस्था जो माता के 21 में गोंसूत के जोड़े के अलग नहीं हो पाने के कारण होती है उसको क्या कहते हैं आप्स спрос and clean Todo Down syndrome portion तीन Turner syndrome ऑप्सन 4 विलसंट्रण सढीं सैंड्रम सही उततर है option नमरland सõ供ोसम दाउन सिंड्रम वह अवस्था होती है जो माता के 21 में गोंसूत के जोड़े के अलग नहीं हो पाने के इत्वार नहीं होती है बच्चों में पईदा होने Paul कॉलबर्ग के परमपरागत इस तरपर वाहकारकों के द्वारा यानि जो बाहरी कारक होते हैं उनके द्वारा निर्धारित होती है इस अवस्था में व्यक्ति सामाजिक तंत्र का अस्तित बनाये रखने के लिए नियमानिशार व्यवार करता है अगला प्रस्ण है कॉलबर्ग के अनुसार की सवस्था में नैतिकता वाहकारकों द्वारा निर्धारित होती है गोल वर्क के अनुसार की सवस्था में नेतिकता वाहकार को द्वारा निर्धारित की जाती है option 1 पारंपरिक अवस्था द्वारा, option 2 पूर पारंपरिक अवस्था, option 3 पश्यात पारंपरिक अवस्था, option 4 उप्रोक्त में से कोई नहीं तो सही उतर है option नमर दो, पूर पारंप्रिक अवस्था के अवस्था में नैतिक ताजो होती है, वो बाहरी कारकों द्वारा निरधारित की जाती है, कोलबर्ग ने कहा कि पूर पारंप्रिक अवस्था में नैतिक ता बाहरी कारकों या कारणों द्वारा निरधारित की जाती के लॉरेंस कॉलबर्ग के नेतिक विकास के सिध्धान्त में तीन पुरमुक अवस्थाएं बताई गई हैं पहला है पूर्परमपरागत इस्तर यह जो होता है प्राक रूड़ी गत इस्तर होता है पूर्व परमपरागत इस्तर या प्राक रूड़ीगत इस्तर अप्शन दो नमर दो परमपरागत इस्तर या रूड़ीगत नेतिक इस्तर अप्शन तीन नमर तीन उत्तर रूड़ीगत इस्तर पूर्परागत परमपरागत अवस्था में पालक में नेतिकता वाहकारकों के द्वारा नृर्धारित होती हैं तुईसे ध्यान रखें तीन पिर्मुकारक यो लॉरेंस कॉल्बर्ग ने नेतिकता है के विकास के सिधानत्यमने बताई हैं पूर्व प्रंपरागत इस्तर ज्युप्र प्रंपर्अगत इस्तर जिसे रूडी इगत नेतिकत इस्तर भी बोलते हैं तीसरा है उत्तर रूडी गत इस्तर पूर्व परमपरागत अवस्था में बालक में नैतिकता वाहकारकों के द्वारा निर्धारित की जाती है अगला प्रेस्ण लेते हैं निम्न लिखित में से कौन सा एक सही क्रम है कहने मतलब है कि जो निशेचन होता है उसकी ये अवस्थाएं है और सही अवस्था कौन सी है तो सही अवस्था है पहले क्या होता है अंडारों और सुक्रानों एक दूसरे से मिलते हैं अंडारों और सुक्रानों एक दूसरे से मिलते हैं उसके बाद बनता है युगमनज और युगमनज के बाद जो बनता है वो बलास्टोसिस्ट बनती है सबसे पहले अंडानों सुक्रानों का मिलन होता है फर्टिलाइज होने के बाद यूगमनज बनता है यूगमनज बनने के बाद में बलास्टोसिस्ट का निर्मान होता है इसकी वेक्ष हैं देखे लेते हैं सही क्रम होगा इसका अंडानों, सुक्रानों, युगम्नजय, उसके बाद बलास्टोसिस्ट, यह पिरकिरिया निशेचन से सम्मंदित है, जिसमें सरपर्थम गर्वाधान की क्रिया के दोरान सरपर्थम, अंडानों और शुक्रानों आपस में मिलते हैं, इनके मिलने से यूगम्नज या भ्रून का निर्मान होता है। उसके बाद बलास्टो सिस्ट के रिया के द्वारा सिसू का निर्मान होना सुरू हो जाता है। अगला प्राश्ण हैं अंतर मुखी, बहर मुखी और उभर मुखी व्यक्तिक या व्यक्तित का वर्गिकन किसके द्वारा किया गया है। कितने प्रकार के व्यक्तित होते हैं अंतर मुखी बहर मुखी और उभय मुखी इस तरह के व्यक्तित का वर्गीकन किस वज्यानिक ने किया था। ओप्छन एक यूंग ने बुच्णर ने या सेल्डन नमर चार स्प्रेंजर ने सही उत्तर है ओप्छन नमर एक। यूंग ने व्यक्तित का वर्गीकन तीन वर्गों में किया था। एक है अंतर मुखी दूसरा है बहर मुखी और तीसरा है उभय मुखी ये वर्गीकन व्यक्तित का वर्गीकन यूंग के द्वारा किया गया था। इसके वाक्ष यहां पर एक बार देखे लेते हैं यूंग जो थे सुटिजर लेंड के मनोवग्यानिक थे, मनोवग्यानिक गुणों के आधार पर यूंग ने वक्तित का वर्गिगन किया था, और बताया था कि वक्तित मुख्य रूप से तीन प्रिकार के होते हैं, पहला जो के अंतर्गती यह सब आते हैं, उभय मुखी, बाल विकास और अध्यापन, यह सब जो होते हैं, तीन वक्तित होते हैं, अंतर्मुखी, बहर मुखी जो और उभय मुखी, इसको आप ज़रूर ध्यान रखें, मैधफ़ोन के प्रस्ण है, अगला प्रस्ण है दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही क्योंकि हम ये जो सीरीज है वो पेड़ागोगी सीरीज है और उसके हर पार्ट के अंतरगत हम 10 प्रस्णों को लेके आते हैं 10 प्रस्ण ये आज का अंतिम प्रस्ण था जिसका उत्तर यूंग है उन्होंने अंतर मुखी, बहर मुखी और उभे मुखी वक्तित का वर्गी करण किया था आज़ा करते हैं सभी प्रस्ण आपको बहुत पसंद आएंगे और महत्तों सावित होंगे अगामी परिक्षाओं में अगर आप पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब के लाल बटन को जरूर दवा दें और घंटी के बटन को जरूर दवाएं और नॉटिफिकेशन पर सेट कर दें जिससे आपको सभी वीडियो का लेटेस्ट वीडियो का अपडेशन मिलता रहेगा चलिए दोस्तों मिलते हैं आगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद